तो गाइस, रजिस्टेंस क्या होता है? R equals to M and E square tau L upon A होता है लेकिन आपको चो पढ़ाया जाता है जो आपके कोर्स में क्लास 12 में आता है रो L upon A होता है जहां रो को हम रजिस्टिवेटी या फिर स्पेसिफिक रजिस्टेंस कहते हैं अब स्पेसिफिक रजिस्टेंस जो रो हो गया दोनों एक्स्प्रेशन को आप आप कंपेर कर लीजिए तो रो जो आपको दिख रहा है M upon N E square tau हो गया जहां पर M मास आफ इलेक्टान हो गया जो मैटेरियल पर डिपेंड नहीं करेगा कौन से मैटेरियल से इलेक्टान आप ले रहे हो और E हो गया चार्ज आन इलेक्टान डाट इस आलसो इंडिपेंडेंट भी दा मैटेरियल अब क्या सिर्फ चेंज होता है इसमें N जो होता है ये और आपका tau रिलेक्षेशन टाइम ये दोनों तंप्रेचर और मैटेरियल डिपेंडेंट होगे इसका मतलब कि जो रजिस्टिविटी या स्पेसिफिक रजिस्टेंस है वो सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करेगा मैटेरियल और टंप्रेचर पे और भी कोई factors को affect नहीं करने वाले है इसका मतलब अगर हम आपसन की तरफ आएं तो कह रहा है कि रजिस्टिविटी डज नाट चेंज मैटेरियल चेंज करोगे चेंज हो जाएगी टंप्रेचर चेंज करोगे चेंज हो जाएगी सेब चेंज करोगे कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि टंप्रेचर और मैटेरियल पे ही सिर्फ सोलली डिपेंड करती है तो आपसन आपका क्या हो गया सी हो गया थैंक्यू गैस